हेलो फ्रेंड्स, तो क्या आप भी प्ले स्टोर पर जब स्नैपचैट को डाउनलोड करने जा रहे हो, यहाँ पर मैं स्नैपचैट को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मुझे भी ये प्रॉब्लम आ रही थी कि जब मैं स्नैप स्नैपचैट को डाउनलोड या इंस्टॉल कर रहा था तो वो डाउनलोड और इंस्टॉल नहीं हो रहा था, वहाँ पर पेंडिंग, वेटिंग फॉर डाउनलोड ऐसी प्रॉब्लम आ रही थी। तो मैंने चुटकियों में इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है। यानी कि मैं इस वीडियो में आपको तीन ट्रिक बताने वाला हूँ, जिन तीनों ट्रिक से आपकी ये प्ले स्टोर पर जो Snapchat Download Nahi Ho Raha Hai वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना होगा, क्योंकि तीनों स्टेप आपको फॉलो करना है जिससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक मेरी यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर लीजिए और SUBSCRIBE करने के बाद ऑल के बटन पर क्लिक कर दीजिए। आइए फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने स्नैपचैट को डाउनलोड कर लिया है। अब मैं यहाँ से इसको ओपन भी कर सकता हूँ। अब आपको मैं बता दूँ कि मैंने क्या ट्रिक फॉलो की थी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर प्ले स्टोर के होम पेज पर आ जाना है। अब आपको यहाँ पर ये जो लोगो वाला ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक सेटिंग करके ऑप्शन मिल जाता है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक नेटवर्क प्रेफरेंस करके एक ऑप्शन मिल जाता है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको मिल जाता है ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस करके, तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर मान लीजिए कि आपको यहाँ पर फर्स्ट वाला ये जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है और डन कर देना है। अगर आपका यहाँ पर वाईफाई ओनली होगा तो इसका मतलब ये है कि आप जब भी प्ले स्टोर से वाईफाई से ही डाउनलोड कर सके कर सकते हो किसी भी ऐप को, यानी कि आपको यहाँ पर ओवर एनी नेटवर्क कर देना है, तो आप मोबाइल डेटा से या वाईफाई से दोनों से आप डाउनलोड कर सकोगे। उसके बाद आपको यहाँ पर डन कर देना है। डन करने के बाद दोबारा आपको यहाँ पर ये जो लोगो दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस में जाना है। अब आपको यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एट अपडेट्स पेंडिंग, यानी कि इस पर क्लिक कर देना है। अगर आपका यहाँ पर कोई ऐप अपडेट हो रहा है तो फिलहाल उसको स्टॉप कर देना है। उसके बाद स्नैपचैट को इंस्टॉल या डाउनलोड करना है तो आपका वहाँ पर इंस्टॉल डाउनलोड हो जाएगा। अगर यहाँ पर कोई ऐप अपडेट हो रहा है तो वो साथों साथ दोनों ऐप इंस्टॉल या अपडेट नहीं होगी। तो यहाँ पर फिलहाल इसको सबसे पहले या तो अपडेट कर लीजिए या तो इसको स्टॉप कर दीजिए, उसके बाद इसको आपका जो स्नैपचैट है उसको इंस्टॉल कर लीजिए। अब आपको मैं जो थर्ड वाला सेटिंग बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक ऐप्स करके एक ऑप्शन मिल जाता है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है गूगल प्ले स्टोर करके, तो उस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है।
तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक और ऑप्शन मिल जाएगा आपको स्टोरेज करके, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको क्लियर डेटा और उसके राइट साइड में जो ऑप्शन है इन दोनों को क्लियर कर देना है, ताकि आपकी प्ले स्टोर पर जो कोई भी एरर हो वो सारी अननेसेसरी एरर प्रॉब्लम आपकी रिमूव हो जाए और आपका प्ले स्टोर बिल्कुल नया हो जाए। तो आपको इन तीनों ट्रिक को फॉलो करना है जिससे आपकी 100% ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद मैं जो चौथा स्टेप बताने जा रहा हूँ वो ये है कि अपने फ़ोन को फ्लाइट मोड में रख देना है, यानी कि आपका फ़ोन जो है उसको फ्लाइट मोड में रख देना है। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर आपके फ़ोन के नेटवर्क कनेक्शन में कोई प्रॉब्लम है तो भी ये एप्लीकेशन स्नैपचैट आपके फ़ोन में प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं होगी। तो क्या करना होगा, आपको सबसे पहले अपना इंटरनेट कनेक्शन को ठीक करना होगा। तो उसके लिए अपने फ़ोन को फ्लाइट मोड में कर दीजिए। फ्लाइट मोड में करने के बाद उसको रिस्टार्ट कर दीजिए अपने मोबाइल फ़ोन को, तो आपकी ये प्ले स्टोर की ये जो प्रॉब्लम है इंटरनेट कनेक्शन की वो सॉल्व हो जाएगी। तो आपको ये सारे स्टेप को फॉलो करना है, उससे क्या होगा कि आपकी 100% ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्द से जल्द इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलता हमारे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।